हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा दस विज्ञान विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर की सीरीज में आज हम आपके विज्ञान विषय के अध्याय नंबर दस प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, यानी प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। आपके विज्ञान विषय की महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर की सीरीज में अध्याय एक से लेकर नौ तक सभी के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों की चर्चा हम बहुत अच्छे से कर चुके हैं। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो आपका जो अध्याय नंबर दस है ये कितने अंकों का है? सात अंकों का है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। टोटल सात अंकों का ये चैप्टर है, जिसमें से आपके तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। कितने प्रश्न पूछे जाएंगे? तीन। ठीक है, और इसमें से वस्तुनिष्ठ भी होगा, अति लघुरात्मक भी होगा और एक लघुरात्मक भी होगा। टोटल तीन प्रश्न होंगे और वो तीनों प्रश्न सात अंकों के होंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कुछ इंपॉर्टेंट बहुविकल्पीय प्रश्न की। पहला प्रश्न है कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है, प्रकाश का वेग सबसे अधिक किसमें होता है? तो प्रकाश का जो सबसे अधिक वेग होता है वो होता है निर्वात में। किसमें होता है? निर्वात में प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है। दूसरा प्रश्न है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम सबसे कम किसमें होता है? तो प्रकाश का वेग सबसे कम होता है वो होता है कांच में। किसमें होता है? कांच में प्रकाश का वेग सबसे कम और निर्वात में प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन, एक उत्तल दर्पण में सदैव प्रतिबिंब बनेगा। तो आप सबको पता है कि उत्तल दर्पण से बनने वाले जितने भी प्रतिबिंब हैं वो सब कैसे होते हैं? आभासी होते हैं और कैसे होते हैं? सीधे होते हैं। तो उत्तल दर्पण से बनने वाले सभी प्रतिबिंब आभासी एवं सीधे होते हैं। वही बात करें अवतल दर्पण की, तो अवतल दर्पण से बनने वाले जितने भी प्रतिबिंब हैं वो कैसे होते हैं? वो होते हैं वास्तविक और उल्टे। ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार, किसी वस्तु का सीधा, कैसा? सीधा तथा आवर्धित प्रतिबिंब, आवर्धित का मतलब है वस्तु से बड़ा, प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त दर्पण और लेंस कौन सा है? देखो, किसी वस्तु का सीधा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो इसके लिए दर्पण कौन सा काम में लेंगे और लेंस कौन सा काम में लेंगे, यह आपको बताना है। तो किसी वस्तु का अगर हमें सीधा और आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो दर्पण हम करेंगे अवतल दर्पण और लेंस के लिए करेंगे हम उत्तल लेंस। ठीक है, दर्पण के लिए हम अवतल लेंस का उपयोग करेंगे और लेंस के लिए हम करेंगे उत्तल लेंस का उपयोग। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छह, दिया गया है दर्पण या गोलीय का, गोलीय दर्पण का सूत्र है, यानी गोलीय दर्पण का सूत्र कौन सा होता है? तो वैसे आप सब जानते होंगे one upon F equal to one upon V plus one upon U. Option number चार आपका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह। यह है 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होगी? तो देखो F इक्वल टू सूत्र क्या होता है, आर बाय टू। तो यदि 20 सेंटीमीटर आपकी फोकस दूरी है तो फिर त्रिज्या दो का इधर F के साथ गुणा हो जाएगा, तो F का मान 20 है तो 20 गुणा दो यानी कि 40, यानी सूत्र होता है R equal to two F. क्या होता है? R equal to two F. तो यहां पर इसका मान हो जाएगा 40, क्योंकि F का मान कितना है 20, दो का 20 से गुणा हो जाएगा तो 40। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात। यदि किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी F है और वक्रता त्रिज्या R है तो क्या होगा? F equal to R by two होगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठ। अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव बनेगा। किसके सामने? अवतल लेंस के सामने। तो अवतल लेंस के द्वारा बनने वाला जो प्रतिबिंब है वो होता है आभासी और सीधा। और यदि आभासी और सीधा दर्पण की बात करें तो वो किसमें बनता है? आपके उत्तल दर्पण में। प्रश्न संख्या नौ, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो लेंस बनाने के लिए कभी भी मिट्टी का उपयोग नहीं किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दस, कौन सी घटना के कारण पानी में रखी हुई पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है? कौन सी घटना के कारण पानी में रखी हुई पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है? तो अपवर्तन के कारण पानी के अंदर जो रखी हुई पेंसिल है वो हमें मुड़ी हुई दिखाई देती है। प्रश्न संख्या ग्यारह, किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? किसी डिक्शनरी के अंदर छोटे छोटे अक्षर लिखे गए हैं, उनको अगर आपको अच्छे से पढ़ना है तो फिर आप कौन सा लेंस पसंद करेंगे? 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस, 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अवतल लेंस, 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस या फिर 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस। तो आप सबको पता है कि अवतल लेंस से बनने वाला प्रतिबिंब कैसा होता है? आभासी और सीधा। तो ऐसी स्थिति में हम किसका उपयोग करेंगे? 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस, क्योंकि उत्तल लेंस के द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब वास्तविक होता है और आपका उल्टा होता है। ठीक है, तो यहां पर हम किसका यूज करेंगे? हम आपके उत्तल लेंस का उपयोग करेंगे। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या बारह, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो, आपका जो प्रतिबिंब है वो सदैव सीधा प्रतीत होता है, और ये कौन से दर्पण में होता है? आप दर्पण से चाहे कितनी भी दूरी पर खड़े हो, आपका जो इमेज है वो सदैव सीधा प्रतीत होता है। ऐसा किसमें होता है? तो या तो होता है वो समतल दर्पण में या फिर होता है उत्तल दर्पण में। किसमें? या तो समतल दर्पण में या फिर उत्तल दर्पण में। प्रश्न संख्या तेरह, किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है तो दर्पण और लेंस संभवतः है।
देखो दर्पण और लेंस दोनों की फोकस दूरी बराबर है 15 सेंटीमीटर, तो वो कौन से हो सकते हैं? तो वो दोनों होंगे अवतल। कौन से होंगे? अवतल दर्पण और अवतल लेंस होंगे, क्योंकि जो अवतल दर्पण है और जो अवतल लेंस है उनकी जो फोकस दूरियां होती है वो समान होती है। लेकिन उत्तल दर्पण के केस में क्या हो जाती है, ये धनात्मक और ऋणात्मक हो जाती है, लेकिन अवतल दर्पण और अवतल लेंस के केस में ऐसा नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौदह, पानी का अपवर्तनांक 1.33 है तो पानी में प्रकाश की चाल होगी, है ना, मैं प्रकाश की चाल बतानी है। तो इसका सूत्र हमने चैप्टर की व्याख्या के दौरान बहुत अच्छे से पढ़ा था कि पानी का अपवर्तनांक और प्रकाश की चाल के बीच में क्या सूत्र होता है। तो यहां से जब हम उस सूत्र की मदद से मान निकालेंगे तो उसका माना जाएगा 2.26 गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। क्या आएगा? 2.26 गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। अगर आपके सवाल को अच्छे से समझना है तो चैप्टर की व्याख्या के दौरान मैंने इस प्रश्नों को बहुत अच्छे से करा रखा है, तो आप एक बार चैप्टर की व्याख्या वाली क्लास जरूर देखें। अगला प्रश्न संख्या पंद्रह, परावर्तन के नियम लागू होते हैं, किस पर लागू होते हैं? समतल दर्पण के लिए भी लागू होते हैं, सही बात है। उत्तल दर्पण के लिए भी लागू होते हैं, सही बात है। अब अवतल दर्पण के लिए भी लागू होते हैं, सही बात है। यानी उपरोक्त सभी के लिए परावर्तन के नियम लागू होते हैं, चाहे वो समतल दर्पण हो, उत्तल हो या अवतल हो। आगे, प्रकाश के परावर्तन की घटना आपतन कोण और परावर्तन कोण आर में सही संबंध क्या होता है? तो आप सबको पता है कि आपतन कोण आई बराबर क्या होता है, परावर्तन कोण आपका आर होता है। ये कि परावर्तन का सेकंड नियम है। प्रश्न संख्या सत्रह, उत्तल लेंस के लिए वह बिंदु जिस पर आपतित किरण बिना मुड़े ही सीधी निकल जाती है, उस बिंदु को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं प्रकाश केंद्र। उत्तल लेंस का वो बिंदु जिस पर अगर आपतित जो किरण है वो अगर पड़ती है तो वहां पर उस बिंदु पर गिरने के बाद वो सीधे ही क्या हो जाती है, निकल जाती है बिना मुड़े ही, तो वो बिंदु होता है प्रकाशिक केंद्र ओ होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। पहला प्रश्न है, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो निर्वात के अंदर प्रकाश की जो चाल होती है वो होती है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। ये होती है निर्वात के अंदर प्रकाश की चाल। और सबसे अधिकतम किसमें होती है? निर्वात में ही होती है। और सबसे कम किसमें होती है? कांच में। अगला, अभिलंब और आपतित किरण। अभिलंब और आपतित किरण के बीच बनने वाला कोण, देखो कौन सी किरण है? आपतित, यानी प्रकाश स्रोत से आने वाली किरण, तो वो कोण कौन सा होगा? आपतन कोण। दोस्त अगला प्रश्न संख्या बीस, खाली जगह लेंस के द्वारा केवल आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो जो आपका अवतल लेंस होता है, अवतल लेंस के द्वारा बनने वाले जितने भी प्रतिबिंब हैं वो सब आभासी होते हैं। प्रश्न संख्या इक्कीस, खाली जगह लेंस की फोकस दूरी हमेशा ऋणात्मक होती है। तो जो अवतल लेंस है, अवतल लेंस और अवतल दर्पण दोनों की जो फोकस दूरी है वो हमेशा ऋणात्मक होती है।
प्रश्न संख्या 22, प्रकाश किरण का परावर्तक पृष्ठ से टकराकर पुनः उसी माध्यम में प्रकाश किरण का लौटना क्या कहलाता है? परावर्तन कहलाता है। परावर्तन का मतलब क्या है? प्रकाश की किसी किरण का किसी परावर्तक पृष्ठ से टकराकर पुनः उसी माध्यम में लौटना क्या कहलाता है? परावर्तन कहलाता है। प्रश्न संख्या 23, ऐसे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं गोलीय दर्पण। प्रश्न संख्या 24, ऐसे गोलीय दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर धंसा होता है या वक्रीय होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो ऐसे गोलीय दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर धंसा होता है या वक्रीय होता है उन्हें कहते हैं हम अवतल दर्पण। क्या कहते हैं? अवतल दर्पण कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 25, ऐसे गोलीय दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर वक्रीय होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं उत्तल दर्पण। प्रश्न संख्या 26, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ, ये जो गोलीय दर्पण है ऐसा कोई, ठीक है, उसके परावर्तक पृष्ठ का जो ये बीच वाला केंद्र है उसे क्या बोलते हैं? उसे दर्पण का ध्रुव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ध्रुव। पी से दर्शाते हैं इसे, पी मतलब पोल, ध्रुव। प्रश्न संख्या 27, लेंस में स्थित वह बिंदु जिसमें प्रकाश होकर जाने वाली प्रकाश की किरण बिना अपने पथ से विचलित हुए लेंस से सीधे ही बाहर निकल जाती है उसे लेंस का क्या कहते हैं? उसे लेंस का प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। ठीक है। प्रश्न संख्या 28, लेंस के प्रकाशिक केंद्र तथा मुख्य फोकस के बीच की दूरी क्या कहलाती है? उसे कहते हैं फोकस दूरी। लेंस का प्रकाशिक केंद्र ओ और फोकस बिंदु एफ, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वो कहलाती है आपकी फोकस दूरी। प्रश्न संख्या 29, उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक तथा अवतल लेंस की क्षमता कैसे होती है? तो वो होती है आपकी ऋणात्मक। उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक और अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। प्रश्न संख्या 30, सर्वाधिक अपवर्तनांक किसका होता है? हीरे का होता है। कितना? 2.42। प्रश्न संख्या 31, वाहनों में पक्ष दृश्य यानी पीछे के दृश्य को देखने के लिए दर्पण के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो वहां पर उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है पीछे के दृश्य को देखने के लिए। प्रश्न संख्या 32, चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए सेविंग दर्पण में कौन से दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो वहां पर अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, क्योंकि अवतल दर्पण के द्वारा बनने वाले जो प्रतिबिंब हैं वो कैसे होते हैं? वो आपके आ, एक तो जो आवर्धित होते हैं यानी कि छोटे चेहरे का बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनाते हैं और वास्तविक बनाते हैं, इस वजह से वहां पर अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। प्रश्न संख्या 33, गोलीय लेंस की वर्ताकार रूपरेखा का प्रभावी व्यास, गोलीय लेंस की जो वर्ताकार रूपरेखा है उसका जो प्रभावी व्यास है उसे कहते हैं लेंस का द्वारक। क्या कहते हैं? लेंस का द्वारक कहलाते हैं। अगला है आपकी V, V क्या है? प्रतिबिंब की दूरी और बिंब दूरी u, ठीक है, यानी कि m equal to v upon u, ठीक है, प्रतिबिंब की दूरी बटे में बिंब की दूरी का अनुपात लेंस के किसको व्यक्त करता है? लेंस के आवर्धन को व्यक्त करता है। लेंस का आवर्धन क्या होता है? प्रतिबिंब की ऊंचाई या प्रतिबिंब की दूरी बटे में बिंब की दूरी या बिंब की ऊंचाई, v अपॉन यू, ये कहलाता है आपका आवर्धन। अगला one upon v minus one upon u equal to one upon F, ये किसका सूत्र है? ये है आपका लेंस का सूत्र। और यदि यहाँ पर बीच में प्लस होता तो वो फिर किसका सूत्र होता? वो फिर आपके दर्पण का सूत्र होता। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 36, 10 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या, आर का मान कितना दिया हुआ है? 10 सेंटीमीटर, तो इसकी फोकस दूरी कितनी होगी? तो फोकस दूरी क्या होती है? F equal to R by two, तो 10 में 2 का भाग जाएगा तो कितना होगा? 5 सेंटीमीटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं लघु उत्तरात्मक प्रश्न, प्रश्न संख्या 37, परावर्तन के नियम लिखिए और विवर्तन कोण किसे कहते हैं। तो परावर्तन का पहला नियम क्या है? आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं, यानी कोण आई बराबर क्या होता है? कोण आर। ये पहला नियम है परावर्तन का। दूसरा नियम, आपतित किरण मतलब प्रकाश स्रोत से आने वाली किरण, परावर्तित किरण तो उस परावर्तक पृष्ठ से टकराकर लौटने वाली किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये तीनों ही एक ही तल के अंदर क्या होते हैं? मौजूद होते हैं। ये है आपके परावर्तन के दो नियम। दूसरा प्रश्न है विवर्तन किसे कहते हैं? विवर्तन का मतलब क्या होता है? तो यदि प्रकाश के पथ में यानी प्रकाश के मार्ग में कोई अपारदर्शी वस्तु अत्यंत छोटी हो, कोई अपारदर्शी वस्तु जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता, ऐसी कोई छोटे आकार की वस्तु रख दे तो प्रकाश सरल रेखा में चलने की बजाय किनारों पर क्या होता है? मुड़ने लगता है। तो वो प्रकाश स्रोत उस अपारदर्शी वस्तु के किनारों पर क्या होता है? मुड़ने लगता है। प्रकाश के इस प्रभाव को कहते हैं प्रकाश का विवर्तन। क्या कहते हैं? इसे ही कहते हैं प्रकाश का विवर्तन, ठीक है। आगे प्रश्न संख्या 38, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में अंतर बताएं। और दूसरा प्रश्न है, जब वस्तु को अवतल दर्पण के सामने उसके बिंदु सी और एफ के मध्य, किसके मध्य? आपके वक्रता बिंदु सी और आपके फोकस बिंदु एफ के मध्य अगर रखा जाए तो बनने वाले प्रतिबिंब का किरण आरेख बनाओ और उसकी प्रकृति बताओ, ये हमें बताना है, ठीक है। तो देखें अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में फर्क क्या है वो बताना है। तो एक ऐसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर क्या होता है, गोले के केंद्र की ओर वक्रित होता है या धंसा होता है, उसे कहते हैं अवतल दर्पण। आप चाहे तो अवतल दर्पण का चित्र भी बना सकते हैं कुछ इस तरह, ठीक है। एक ऐसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर धंसा होता है उसे कहते हैं अवतल दर्पण। और दूसरा है उत्तल दर्पण। तो ऐसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर उभरा होता है, ठीक है, या बाहर की ओर वक्रित होता है, उसे कहते हैं उत्तल दर्पण। आप चित्र बना सकते हैं कुछ इस तरह।
ये इस तरह चित्र बना सकते हैं। फिर हमें बताना था कि यदि वस्तु अवतल दर्पण के सामने वक्रता केंद्र सी और एफ़ के बीच रखी है तो फिर आपका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो देखो, ये आपका कौन सा दर्पण है? ये आपका अवतल दर्पण है। कौन सा है? अवतल दर्पण। वस्तु कहाँ रखनी है? सी, ये आपका वक्रता केंद्र सी है और ये आपका फोकस बिंदु एफ़ है। इन दोनों के बीच में रखी है। तो हमने ये वस्तु रख दी ए बी। कौन सी वस्तु? ए बी। तो ऐसी स्थिति में बनने वाला जो प्रतिबिंब है वो कैसा बन रहा है? वास्तविक और उल्टा। कैसा बन रहा है? वास्तविक और उल्टा। और कहां बन रहा है? तो वक्रता केंद्र सी से परे बन रहा है, पीछे की ओर बन रहा है, यहां पर बन रहा है। ठीक है, वास्तविक उल्टा। और कैसा बन रहा है? वस्तु से बड़ा। कैसा बन रहा है? वस्तु से बड़ा। जगह कहां पर है? वक्रता केंद्र सी से परे, यानी कि पीछे की ओर बन रहा है। ठीक है, आगे प्रश्न संख्या उनचालीस दिया हुआ है, किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है। फोकस दूरी कितनी है? 15 सेंटीमीटर। फिर बिंब को लेंस के सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर प्रतिबिंब बने, यानी प्रतिबिंब की दूरी कितनी दी हुई है? 10 सेंटीमीटर। तो हमें बिंब को लेंस से कितनी दूरी पर रखे, यानी कि उस लेंस से वस्तु की दूरी आपको ज्ञात करनी है और लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात करना है। यानी एक तो आपको किसका मान निकालना है? V का मान, यानी सो हाँ, इसके द्वारा बिंब का लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर प्रतिबिंब बने, तो u का मान आपको एक तो निकालना है। ठीक है, u का मान, v का मान दिया हुआ है भाई, प्रतिबिंब कितने सेंटीमीटर दूरी पर बन रहा है? 10 सेंटीमीटर, यानी v का मान दिया हुआ है। ठीक है, दूरी दी हुई है तो v का मान हमने लिया 10 सेंटीमीटर, क्योंकि प्रतिबिंब की दूरी दी हुई है 10 सेंटीमीटर। फिर फोकस दूरी दी हुई है 15 सेंटीमीटर, लेकिन अवतल लेंस है तो अवतल लेंस की फोकस दूरी कैसे होती है? ऋणात्मक, तो हमने ले दी फोकस दूरी माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। अब बिंब की दूरी यानी कि u हमको ज्ञात करना है। ठीक है, फिर लेंस है, लेंस का सूत्र क्या होता है? One upon V minus one upon U बराबर वन अपॉन एफ। अब हमें u ज्ञात करना था तो हमने u को उस भाग में ले लिया और इसको भेज दिया इधर पक्षांतरण करके, तो सूत्र बन गया one upon U equal to one upon V minus one upon F, ये आपका सूत्र बन गया। अब हमने मान रख दिया, v की जगह कितना रखा? माइनस दस, माइनस एफ की जगह कितना रखा? माइनस पंद्रह, तो ये माइनस माइनस क्या हो गया? प्लस, तो माइनस का एक बटा दस प्लस एक बटा पंद्रह, दस और पंद्रह का एलसीएम ले लिया तीस, इसको हल किया तो कितना आ गया? U का मान आ गया माइनस तीस सेंटीमीटर।
मतलब क्या हुआ कि जो वस्तु है वो लेंस के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी हुई है। कितनी दूरी पर? 30 सेंटीमीटर की दूरी पर। मतलब यहाँ पर ज्यादा कुछ नहीं किया, केवल आपको लेंस का सूत्र रखना है, ठीक है। और यहाँ पर हमें v का मान दे रखा है और f का मान दे रखा है और हमें यहाँ से u का मान निकाल दिया। अब हमें आवर्धन निकालना है। आवर्धन का सूत्र आप सबको पता है, प्रतिबिंब की दूरी बटे में बिंब की दूरी। तो प्रतिबिंब की दूरी कितनी है? माइनस दस सेंटीमीटर। बिंब की दूरी कितनी है? माइनस तीस सेंटीमीटर। माइनस से माइनस कट गया, एक बटा तीन, एक बटा तीन का मतलब कितना है? जीरो पॉइंट थ्री थ्री। और जीरो पॉइंट थ्री थ्री का मतलब क्या है? ये प्लस में आ रहा है और धनात्मक चिन्ह ये बताता है कि प्रतिबिंब कैसा बनेगा, सीधा, और कैसा बनेगा, आभासी, ठीक है। और प्रतिबिंब का जो आकार है वो बिंब के आकार का कितना है? एक तिहाई, यानी कि तीसरा हिस्सा है, ठीक है, यानी कि छोटा बनेगा। तो ये था आपका प्रश्न संख्या उनचालीस। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चालीस। दिया गया है अवतल लेंस के मुख्य फोकस की परिभाषा दो। और दूसरा प्रश्न है गोलीय दर्पण का, गोलीय दर्पण के द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी के नियम क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं अवतल लेंस के मुख्य फोकस की परिभाषा। तो देखो, मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की किरणें जब अवतल लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के एक बिंदु पर मिलती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है। तो मुख्य अक्ष का वह बिंदु अवतल लेंस का क्या कहलाता है, मुख्य फोकस कहलाता है। मतलब मुख्य अक्ष के समानांतर आने वाली प्रकाश की जो किरणें हैं वो अवतल लेंस से परावर्तन के बाद या अपवर्तन के बाद, ठीक है, जिस बिंदु से होकर क्या होती है, गुजरती हुई हमें प्रतीत होती है, या जिस बिंदु पर मिलती हुई हमें प्रतीत होती है, उस बिंदु को कहते हैं अवतल लेंस का मुख्य फोकस, ठीक है। और गोलीय दर्पण के लिए परावर्तन के जो नियम हैं, चिन्ह परिपाटी नियम, वो क्या होते हैं वो बताने हैं। तो गोलीय दर्पण द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी के जो नियम है वो उस प्रकार है। पहला नियम है, इस परिपाटी के अनुसार दर्पण के ध्रुव को हम क्या मानते हैं, हमेशा मूल बिंदु मानते हैं, ठीक है। फिर दर्पणों में सभी दूरियां कहां से मापी जाती है, उसके ध्रुव से मापी जाती है। फिर तीसरा नियम क्या था, मूल बिंदु के दाईं ओर की जितनी भी दूरियां है वो सब धनात्मक, और मूल बिंदु से बाईं ओर की जितनी भी दूरियां है वो सब क्या मानी जाती है, वो सब ऋणात्मक मानी जाती है, ठीक है। ये आपके तीन नियम थे गोलीय दर्पण के द्वारा परावर्तन की जो चिन्ह परिपाटी है उसके लिए तीन ये मुख्य नियम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, किसी वस्तु का आभासी, सीधा और छोटा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करेंगे और इसके सामने रखी वस्तु का किरण आरेख भी बनाओ। देखो कैसा प्रतिबिंब प्राप्त करना है हमें, आभासी, सीधा और छोटा, तो वो किसमें बनेगा आपके उत्तल दर्पण के द्वारा। उत्तल दर्पण के द्वारा जितने भी बनने वाले प्रतिबिंब हैं वो आभासी होते हैं, सीधे होते हैं और छोटे होते हैं। तो हमने यहाँ पर जो किरण आरेख बनाया है उसके जरिए दर्शाया है कि जो प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब को हमने यहाँ पर रखा है ये देखो ए बी, ये आपका क्या है, वस्तु है, सॉरी बिंब नहीं वस्तु, ये वस्तु है, ठीक है। और यहां से होकर जब किरणें आपके इस उत्तल दर्पण के ऊपर क्या हो रही है, टकरा रही है, तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या हो रहा है कि जो प्रतिबिंब है वो यहां पर देखो इस वाले भाग में, ठीक है, दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच में बिल्कुल छोटी आकृति का बन रहा है। बोले कैसा बन रहा है, आभासी, क्योंकि यहाँ पर किरणें वास्तव में नहीं मिल रही है, बल्कि हमें क्या हो रही है, बल्कि हमें यहाँ पर मिलती हुई प्रतीत हो रही है। तो यहाँ पर जो बनने वाला प्रतिबिंब है वो आपका कैसा है, वो आपका आभासी प्रतिबिंब है, ठीक है। तो इस प्रकार आज की क्लास में हमने आपके लगभग 40 प्लस इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस किया है। आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं। आपके पार्ट टू के अंदर हम इसके कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न जो बच रहे हैं उनको डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूं आज हमने जितने भी प्रश्न डिस्कस किए हैं वो सब आपको अच्छे समझ में आए होंगे और आपके आने वाली बोर्ड परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर ठोक दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।